आज मैं बना रही हूं फ्राइट शुरिप विद बटर और गार्लिक इसको बनाने के लिए हमें जिन चीजों की ज़रूरत पड़ेगी हैं मैंने 400 ग्राम शुरिम्प लिए हैं डिवेन हैं साफ हैं बिलकुल इनको मैंने अच्छे से दो के इनका पानी खुश कर लिया है छे क लोफ मैंने गार्लिक के लेके उनको मोटा मोटा युकूक लिया है इससे इसका जाइका बहुत अच्छा निकल के आएगा आप बहुत बारी कि इसको काटना चाहें तो काटने लिमन का जूस चाहेगा हाफ मेरे पास यह लाइम है थोड़ा सा यह मेरे पास सबस लहसन है ड्राइट पार्सले हैं बिलकुल एक पिंट जितना वो डाल दीजिएगा हाफ टेबल स्पून सुरख मिर्च है मेरे पास आप काली इसमें एड़ करना चाहें थोड़ी सी तो जब आप सीजनी करेंगे तो तब इसके इंदर डाल दें हाफ टी स्पून जितना यह मेरे पास नमक है आप नमक और मिचें अपनी मर्जी से कम या स्यादा कर सकते हैं एक टेबल स्पून इसमें बटर जाएगा हाफ टेबल स्पून इसमें में डालूंगी ऑईल का ताके बटर जो है वो जले नहीं बहुत थोड़ी सी चीजें हैं सिंपल है बनाना बनेंगे बहुत बनाना शुलू करते हैं हाफ टेबल स्पून और एक टेबल स्पून इतना जो बटर है वो मैंने इसमें डाल दिया है फ्राइपन के आप अगर बटर ज्यादा डालना चाहते हैं आपको इसका फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है तो आप स्यादा डाल सकते हैं यहां पर मैं साथ इसमें लेसन डाल दूँगे हीट जो है वो मैंने मीडियम पे रखी हुई है लेसन तोड़ा सा फ्राई होता है तो हम सुरक मिशें भी साथ डाल देंगे ताकि वो फ्राई हो और उनका भी जो जाइका है वो निकल लाए तो बोड़ा सब्कुले को पेंट समें यह सबस्ले संदावें यह अब यहां पर लहसन जो है वो फ्राई हो गया है जितना उसको करना था नहीं अब यह तीन मिनट अच्छे से प्राई हो गया है मीडियम हीच पर श्रू हो गई है यहां पर श्रिम्प डाल देंगे अंदर जो अब इनकी व्राईटी जो है वो आप लेना चाहें वो ले लें इनको एक साइज से थोड़ा सा पकने लेंगे थोड़े से मास आजाए इनकी उपर इनको फिलिप करते हैं कर दो कर दो किपिए कर दो जो हरा है मेट को जो ने वो थोड़ा सा हई पे की है चार से पांट मिनुट में ये रेडी हो जाएंगे, इससे ज्यादा नहीं बनाएंगे, ये रबडी हो जाएंगे इसके अंदर, यहां पे अगर आप बटर और डालना चाहें तो इसके अंदर डाल सकते हैं आपको पसंद है अब इनको तीन मिनित के लिए हम आई-वीच पिस करेंगे, फ्राइए या मेरी जूस प्रीज करेंगे आपको प्रीज करेंगे बस तो पीक मिनित और इनको फ्राइए और निकाल लेंगे, शेंट को हैं वो फ्रेडी है अब आपको प्रीज करेंगे आपको निकाल लूँगे, निकाल के आपको लिखाती हूं श्रीम रेडी होगे, इनको अब में निकाल रही हूं आपको प्रीज करेंगे यह मेरे पास थोड़ा सा बचा हुआ सबस लहसन जो है वो पड़ा हुआ है यह में उपर डाल दूंगी गानिश के लिए बटर एंड गालिक फ्राइड श्रीम रेडी है मेरे आपको पसंद आएंगे थेंक्यू पर वोचिंग, आलाहफेज पर जो दोपको पस्जान पर वोचिंग